छठ पर्व को लेकर नगर के विभिन्न गंगा घाटों की व्यवस्था को दुरुस्त करने और साफ सफाई के दावे नगर परिषद के द्वारा किए जा रहे हैं। लेकिन कई घाटों पर दलदल जैसी स्थिति है, कई जगह मिट्टी कटाव आदि के कार्य अब भी अधूरे हैं। रामरेखा घाट के मुख्य पुजारी लाला बाबा ने बताया कि यहाँ बालू की बोरियाँ डालने की आवश्यकता है, जबकि सोमेश्वर स्थान निवासी अधिवक्ता राघव पांडे ने बताया कि बैरिकेडिंग आदि की व्यवस्था जल्द से जल्द होनी चाहिए।
साफ सफाई की जो व्यवस्था है नगर परिषद के इसमें दोष नहीं है। जो एनजीओ का जो टेंडर है और रामरेखा घाट पर जो कर्मचारी हैं सुपरवाइजर साहब उनकी लापरवाही है रामरेखा घाट पर। यहाँ कोई व्यवस्था नहीं घाट मिट्टी कटवा करके बिगवा करके गंगा माँ में दलदल करवा दिए। हम लोग बोले कि साइड में वहाँ जो गड्ढा है वहाँ बिगवा दीजिए वो नहीं बात माने। और आज पंद्रह दिन से रामरेखा घाट पर मिट्टी कट रहा है कहाँ कटा हुआ है? आ करके वो लोग सोते हैं। सिर्फ फोटो खींच करके दो कुदारी मार करके मैडम यहाँ विदा कर मैडम की गलती नहीं है नगर परिषद की गलती नहीं एनजीओ की गलती है सर।
उधर नगर परिषद का यह दावा है कि आस्था के महापर्व छठ को लेकर नगर परिषद गंगा घाटों की साफ सफाई के लिए बेहतर ढंग से कार्य कर रही है। नगर परिषद की कार्यपालक पदाधिकारी प्रेम स्वरूपम सुबह से ही गंगा घाटों का भ्रमण कर आवश्यक दिशा निर्देश देती नजर आ रही हैं। बुधवार को भी कार्यपालक पदाधिकारी ने नगर परिषद क्षेत्रांतर्गत अवस्थित श्री राम घाट से अहिल्या घाट, पुलिया घाट, सिद्धनाथ घाट होते हुए महाराजा घाट तक छठ घाट का निरीक्षण किया, जिसमें छठ घाटों पर सभी छठ व्रतियों व उनके स्वजनों की सुविधा हेतु नगर परिषद के द्वारा कराए जा रहे सभी कार्यों का निरीक्षण किया। स्थल पर पाया गया कि बैरिकेडिंग का कार्य प्रारंभ हो चुका है, जो कि ससमय पूर्ण कर लिया जाएगा। सभी घाटों पर साइनेज बोर्ड भी लगाया जा रहा है। शिवाला घाट तथा वैसे गंगा घाट जिन पर जाने वाले रास्ते काफी कटाव युक्त हैं, उन घाटों पर मानव बल लगाकर मिट्टी की कटाई कर घाट पर सीढ़ियों के निर्माण का कार्य भी हो रहा है। साथ ही दलदल युक्त घाटों पर बालू की बोरियाँ डालने का निर्देश दिया गया है।
अहिल्या घाट से लेकर महाराजा घाट तक हम लोगों ने निरीक्षण किया जिसमें पुलिया घाट पे कहीं कहीं हम लोगों को सीढ़ी बनाने की आवश्यकता प्रतीत हुई तो वहाँ पे आज अभी पंद्रह सफाई कर्मी को लगाया गया है जो दस बजे से कार्य कर रहे हैं और वो लगातार शाम तक उनको कार्य करना है तो वो भी कार्य हम लोग आज पूर्ण करा लेंगे। और कुछ घाटों को हम लोगों ने जोड़ा भी है, विस्तृत भी किया है तो उसमें भी सीढ़ी बनाने की आवश्यकता थी तो उसको भी हम लोग पूर्ण करा लेंगे।
जहाँ दलदल है जिन घाटों, जैसे रामरेखा घाट पर दलदली जैसे वो, तो वहाँ क्या?
दलदल घाट जहाँ भी है वहाँ रास्ता और रास्ता में भी चढ़ने के लिए ऊपर से जब आ रहे घाट पे लोग तो कहीं कहीं ज़रूरत होती है तो उन सभी जगह पे बालू के बैग हम लोग डालेंगे और उससे पूरी तरीके से रास्ता को सुगम बनाया जाएगा।